रसोई गैस की कीमतें पचास रुपये बढ़ाकर सरकार ने होली के रंग में डाल दिया भंग, दीपेंद्र हुड्डा ने कहा। सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने रसोई गैस के दाम बढ़ाने की कड़ी आपत्ति व्यक्त करते हुए कहा कि देशवासियों के प्रमुख त्योहारों में से एक होली के ठीक पहले रसोई गैस महंगा करके सरकार ने रंग में भंग डाल दिया है। महंगाई से राहत देने के बजाय सरकार कदम कदम पर आम गरीब व मध्यम वर्ग पर आर्थिक प्रहार कर रही है। यूपीए सरकार के समय जब गैस का सिलेंडर तीन सौ पचास रुपये का हुआ था, भाजपा सरकार अपने सिर पर सिलेंडर रखकर सड़कों पर आ गए थे। सोशल मीडिया पर उनके फोटो आज भी पड़े हैं। अब सिलेंडर के दाम ग्यारह सौ रुपये के पार होने के बावजूद भाजपा नेताओं के मुंह से निराशा चूं तक नहीं निकल रही। उन्होंने सरकार से रसोई गैस के बड़े दाम तुरंत वापस लेने की मांग करते हुए कहा कि हमारी सरकार आने पर यह सुनिश्चित किया जाएगा कि उपभोक्ताओं को रसोई गैस के लिए पाँच सौ रुपये से ज़्यादा न देना पड़े। रसोई गैस कीमतें बढ़ने से गृहिणियों में ज़बरदस्त निराशा है। गैस सिलेंडर महंगा करके सरकार ने उनकी रसोई का बजट ही बिगाड़ दिया है। गांव-गांव में गैस सिलेंडर खाली पड़े हुए हैं। महिलाएं लकड़ी व उपलों पर खाना बना रही हैं, जिसके धुएं से न केवल उनकी आंखों पर विपरीत असर पड़ता है, बल्कि धुएं के चलते महिलाओं की आंखों से आंसू भी निकल रहे हैं। महिलाओं की रसोई का पूरा बजट बिगड़ गया है। बेतहाशा बढ़ती महंगाई के लिए सरकार की ऐसी आर्थिक नीतियाँ।